नमस्कार, स्वागत है आप सभी का सुजस सारांश की इस क्लास में। मैं हूं आपके साथ विपिन कुमार शर्मा। इस क्लास में हम पढ़ते हैं राजस्थान का current affairs, जिसका आधार होता है राजस्थान सरकार की सुजस पत्रिका। शुरुआत करते हैं हेडलाइंस के साथ। सबसे पहली जानकारी कि मनरेगा मेट की अब मजदूरी दो सौ पचपन रुपये प्रति दिवस कर दी गई है। तो राजस्थान में कार्यरत जो मनरेगा मेट हैं उनकी मजदूरी पहले दो सौ चालीस रुपये थी, जिसको अब बढ़ाकर वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए दो सौ पचपन रुपये प्रति दिवस कर दिया गया है। अगली जानकारी, मुख्यमंत्री ने गांधी दर्शन सम्मेलन में कहा कि राजस्थान देश का ऐसा पहला राज्य है, यहाँ हर राज्य में शांति एवं अहिंसा विभाग की जरूरत है। तो जैसा आपको पता है, राजस्थान ही पहला राज्य था जिसने वर्ष दो हज़ार बाईस में देश का पहला शांति एवं अहिंसा विभाग शुरू किया था। और अब मुख्यमंत्री का कहना है कि हर राज्य को ऐसी आवश्यकता है कि अपने यहाँ शांति एवं अहिंसा विभाग की स्थापना करे। मुख्यमंत्री ने एक पत्र लिखा है तीन अलग अलग राज्यों को, जिसमें कहा कि प्रवासी राजस्थानियों के लिए राजस्थान भवनों के निर्माण के लिए भूमि आवंटित की जाए। और ये तीन राज्य कौन-कौन से हैं? कर्नाटक, तमिलनाडु एवं पश्चिम बंगाल। यहाँ के मुख्यमंत्रियों को कहा है, आ, कहा है आ, राजस्थान के मुख्यमंत्री ने पत्र लिखकर कि रा, प्रवासी राजस्थानी जो हैं अगर वो वहाँ आते हैं तो उनके लिए भवन निर्माण किया जाए। अगली जानकारी है वरिष्ठ नागरिक तीर्थ यात्रा योजना से संबंधित वरिष्ठ जनों की भावनाओं का सम्मान हमारा दायित्व, मुख्यमंत्री ने ऐसा कहा। वरिष्ठ नागरिक तीर्थ यात्रा योजना में इस बजट में एक नया चेंज किया गया है और वो चेंज क्या है कि पहले इसमें प्रतिवर्ष बीस हजार नागरिकों को, वरिष्ठ नागरिकों को सरकार अपने खर्चे पर तीर्थ यात्रा कराती थी। अब इनकी संख्या बढ़ाकर कर दी गई है, बीस हजार से कितनी कर दी गई है, चालीस हजार, यानी एकदम डबल कर दिया गया है। और इसमें दो तरह से यात्रा होती है, एक रेल मार्ग द्वारा और एक वायुयान मार्ग द्वारा। पहले जब बीस हजार इसकी संख्या थी तो बीस हजार को अठारह और दो ऐसे डिवाइड किया गया था, यानी कि अठारह हजार रेल मार्ग द्वारा और दो हजार एक वर्ष में वायुयान मार्ग द्वारा। अब जैसे इसकी संख्या डबल की गई है तो इसका अनुपात भी वैसे ही कर दिया गया है। अब छत्तीस हजार रेल मार्ग द्वारा और चार हजार वायुयान मार्ग द्वारा तीर्थ यात्रा वरिष्ठ नागरिकों को कराई जाएगी। और जो वायुयान मार्ग द्वारा जो स्थान का चयन किया गया है वो एक ही स्थान है, कहाँ? पशुपतिनाथ मंदिर, जो कहाँ है? काठमांडू, नेपाल में। केवल वहीं वायुयान मार्ग द्वारा तीर्थ यात्रा कराई जाएगी। बाकी जो अलग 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 जो स्थान है जिनमें रेल मार्ग द्वारा यात्रा कराई जाएगी, लगभग चौदह पंद्रह स्थान हैं, उनमें कुछ एक दो और जुड़ दिए गए हैं अभी, पहले हम उसको अच्छे से पढ़ चुके हैं। वहाँ अलग अलग ट्रेन लगातार रवाना होती रहती है। फिर अगली जानकारी है चिरंजीवी श्रमिक संबल योजना। इस योजना का एक तरह से ड्राफ्ट यानी कि प्रारूप अभी तैयार हुआ है और मुख्यमंत्री द्वारा उस प्रारूप को मंजूरी दे दी गई है। योजना भी लागू नहीं हुई है, लेकिन योजना में प्रावधान क्या-क्या है, इसका ड्राफ्ट क्या है, प्रस्ताव क्या मुख्यमंत्री द्वारा स्वीकृत किया गया है, वो सारी चीज़ें आज हम देखने वाले हैं।
फिर अगले पेज पर है मुख्यमंत्री की सहमति, प्रदेश में लोक कला विकास बोर्ड का गठन किया जाएगा। लोक कला विकास बोर्ड नाम में ही पता चल रहा है, ये एक ऐसा बोर्ड होगा जो स्थानीय कलाएं यानी कि लोक कलाएं उनका विकास कर सके और लोक कलाओं से जुड़ी हुई जो विभिन्न जातियां हैं, विभिन्न कलाकार हैं, उनका भी उत्थान हो सके। अगली जानकारी है लगभग अट्ठासी प्रतिशत का भौतिक सत्यापन हुआ। ये किसमें हुआ है? तो सामाजिक सुरक्षा योजनाएं जो कि प्रदेश के सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग द्वारा संचालित अलग-अलग तरह की सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजनाएं हैं, बुजुर्गों को दी जा रही हैं या विकलांगों को दी जा रही हैं, तो उनमें अट्ठासी प्रतिशत का भौतिक सत्यापन हो चुका है। अगली जानकारी है मुख्यमंत्री के निर्देश पर चिरंजीवी योजना में दांतों का भी इलाज हुआ। तो एक खास व्यक्ति जिनका नाम यहाँ दिया गया है, उनका ये दांतों का इलाज किसके द्वारा हुआ? चिरंजीवी योजना के तहत। फिर अगली इंपॉर्टेंट जानकारी आज की क्या है कि राज्य सरकार राजस्थान साहित्य प्रोत्साहन पुरस्कार शुरू करेगी। अब इन पुरस्कारों में चार ऐसे हैं जो राजस्थान के विद्वान, उनके नाम पर ये पुरस्कार शुरू किए जाने हैं। चार कौन-कौन है? तो चार ही श्रेणियां हैं और चार ही पुरस्कार हैं, जैसे कि कन्हैयालाल सेठिया, इनके नाम पर एक पुरस्कार होगा। इसके अलावा कोमल कोठारी, इनके नाम पर एक पुरस्कार होगा। सीताराम लालस, इनके नाम पर होगा, और विजयदान देथा। इन चारों विद्वानों के नाम पर चार पुरस्कार शुरू किए जाएंगे और उनमें प्रत्येक जो पुरस्कार होगा उसकी राशि ग्यारह ग्यारह लाख रुपए रखी जाएगी। ये अभी शुरू होने वाले हैं, तो इसको भी हम डिटेल में पढ़ेंगे आज। नागौर जिले में मेगा जॉब फेयर, जिसमें एक हज़ार से अधिक को नौकरियों के ऑफर दिए गए। और ये है एक संवाद कार्यक्रम। क्या है संवाद कार्यक्रम? तो प्रदेश यानी कि गवर्नमेंट जो है, प्रदेश की गवर्नमेंट यानी प्रदेश सरकार और उनके साथ साथ अलग अलग जो स्वयं सहायता समूह हैं, जो एनजीओ हैं, उनके बीच में एक तरह का संवाद कार्यक्रम है ताकि प्रदेश की जो जन कल्याणकारी योजना है वो आम जनता तक पहुंच सके और इफेक्टिवली उनका इम्प्लीमेंट हो सके। अब देखते हैं हमारा इंडेक्स क्या है आज। चार मुख्य जानकारियां हम हर दिन पढ़ते हैं लगभग। तो मुख्यमंत्री चिरंजीवी श्रमिक संबल योजना, सबसे पहले इस योजना को पढ़ेंगे जो अभी लागू नहीं हुई है, लेकिन इसके प्रारूप को मंजूरी प्रदान कर दी गई है। राजस्थान साहित्य प्रोत्साहन पुरस्कार जो कि शुरू होंगे, ये भी अभी शुरू नहीं हुए हैं। फिर लोक कला विकास बोर्ड ये भी बनाया जाएगा, अभी बना नहीं है। और फिर राज्य में मनरेगा मेट की मजदूरी में वृद्धि जो कि पहले कितनी थी दो सौ चालीस रुपये प्रतिदिन, अब बढ़कर कितनी हो गई है दो सौ पचपन रुपये प्रतिदिन, यानी कि कितनी की बढ़ोतरी हुई पंद्रह रुपये। पहले ये जो, जो दो सौ चालीस थी, इससे पहले ये कितनी थी दो सौ पैंतीस, पाँच से बढ़कर हुई थी दो सौ चालीस और अब पंद्रह रुपये बढ़ाकर हुई है दो सौ पचपन रुपये। शुरुआत करते हैं सबसे पहले मुख्यमंत्री चिरंजीवी श्रमिक संबल योजना।
अभी हम आज इसको क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि अभी अभी मुख्यमंत्री द्वारा इस योजना के प्रारूप पर सहमति प्रदान कर दी गई है। यानी कि योजना कैसे बनती है, तो प्रशासनिक अधिकारी जो होते हैं किसी खास विभाग के, जिस विभाग से संबंधित योजना बनने वाली है, पहले वो उसका एक प्रारूप यानी कि एक ड्राफ्ट तैयार करते हैं और वो ड्राफ्ट तैयार होने के बाद जैसे मुख्यमंत्री के पास या कैबिनेट के पास भेजा जाता है तो उनकी मंजूरी के बाद फिर आगे योजना पर काम शुरू होता है। तो अब जो ये ड्राफ्ट था उस पर मुख्यमंत्री द्वारा सहमति प्रदान कर दी गई है, यानी कि क्या-क्या उसमें प्रावधान रखे गए हैं उनको मुख्यमंत्री की मंजूरी प्रदान कर दी गई है। अब क्या-क्या है प्रावधान देखते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं योजना का उद्देश्य क्या है। अच्छा, इस योजना को एक बार हम शॉर्ट में समझते हैं कि है क्या, श्रमिक संबल कैसे है कि कोई जो दैनिक मजदूरी पर काम करने वाला श्रमिक है, अगर वो बीमार हो जाए या उसको चोट लग जाए और अस्पताल में भर्ती हो जाए तब क्या होगा, यानी कि उसको जो उसका रोजगार है वो तो उसकी हर दिन की मजदूरी पर ही टिका हुआ है। अगर जो मजदूर है वो अस्पताल में भर्ती है तो उसका घर का खर्चा कैसे चलेगा। इस चीज़ के लिए या इस ज़रूरत को समझते हुए सरकार ने उनको संबल देने की योजना शुरू की है। अब इस योजना में क्या रखा गया कि जो श्रमिक है अगर वो अस्पताल में भर्ती हो जाता है, जिससे कि उसकी जो रोज मजदूरी है वो आ, एक तरह से अवरुद्ध हो जाती है, तब सरकार क्या करेगी, उसको सात दिन तक, जब तक वो अस्पताल में भर्ती रहेगी, सात दिन अधिकतम है, अधिकतम सात दिन तक दो सौ रुपये प्रतिदिन सरकार उस मजदूर को एक तरह से सहायता राशि देगी। या तो सात दिन या जितने दिन वो भर्ती रहा है, इन दोनों में से जो भी कम होगा, या जैसे दो दिन मरीज भर्ती रहा तो उसको दो दिन के ही दो सौ दो सौ रुपये यानी कि चार सौ रुपये मिलेंगे। तीन दिन रहा, चार दिन रहा, पाँच दिन रहा, अधिकतम सात दिन सरकार देगी। तो अगर कोई श्रमिक जो है वो अधिकतम सात दिन तक अस्पताल में भर्ती रहता है तो उसको दो सौ रुपये प्रतिदिन के हिसाब से सरकार द्वारा आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी। इसीलिए इसका नाम रखा गया है श्रमिक संबल। एक तरह से काफ़ी अच्छी पहल है, क्योंकि जिन मजदूरों की या जिन श्रमिकों की आजीविका प्रतिदिन की आ, काम पर डिपेंड होती है, जैसा कहा जाता है कहावत, रोज कुआं खोदना और रोज पानी पीना, तो अगर ऐसे श्रमिक भर्ती हो जाते हैं अस्पताल में तो उनके लिए काफ़ी मुश्किल हो जाता है। इसी के लिए सरकार द्वारा योजना शुरू की गई। उद्देश्य क्या है कि जो पंजीकृत सक्रिय श्रमिक हैं, यानी अभी एक्टिव हैं, सक्रिय श्रमिक हैं और पंजीकृत हैं, उनके साथ साथ जो चिन्हित स्ट्रीट वेंडर्स हैं जो गलियों में अपना सामान बेचते हैं, अगर वो अस्पताल में भर्ती होते हैं तो उस स्थिति में उनको आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी। अब पात्रता कैसे इसकी डिसाइड होगी, यानी ये कैसे पता चलेगा कि भाई कौन-कौन लोग इस योजना के तहत पात्र हैं। तो असंगठित क्षेत्र के निर्माण श्रमिक कल्याण कोष, ये एक संस्था है, इसके तहत जो जो श्रमिक पंजीकृत हैं और सक्रिय हैं, यानी अभी भी वो एक्टिव हैं अपने फील्ड में, पंजीकृत सक्रिय श्रमिक हैं, और उसके साथ साथ जो चिन्हित स्ट्रीट वेंडर्स हैं, यानी इस संस्था के अंतर्गत उनका पंजीकरण होना अनिवार्य है, उन्हीं को योजना के तहत पात्र माना जाएगा।
अब इसमें कितनी सहायता राशि दी जाएगी, तो मैंने शुरू में ही बता दिया आपको, दो सौ रुपये प्रतिदिन दी जाएगी, जो अधिकतम सात दिन तक दी जा सकते हैं, या फिर अस्पताल में भर्ती होने की अवधि जितनी होगी वो, यानी अवधि अगर सात दिन से कम है तो उतने ही दिन का दिया जाएगा, लेकिन सात दिन से ज़्यादा अगर भर्ती होता है तो सात दिन से ज़्यादा उनको नहीं दिया जाएगा, केवल सात दिन तक ही दिया जा सकता है। और ये उनके बैंक खाते में ट्रांसफ़र किया जाएगा, यानी नकदी कोई उनको हाथ में नहीं पकड़ाई जाएगी, एक तरह से कैश नहीं दिया जाएगा, कैशलेस होगा, बैंक खाते में ट्रांसफ़र किया जाएगा। श्रमिक की आयु सीमा कितनी हो सकती है, तो 25 से लेकर 60 वर्ष आयु सीमा हो सकती है। अब एक खास नोट ये है कि यह सहायता राशि श्रमिक अथवा उसके परिवार के सदस्य अस्पताल में न्यूनतम 24 घंटे भर्ती है तभी उनको इस योजना के तहत पात्र माना जाएगा। यहाँ एक खास बात ये भी लिखी हुई है, परिवार के सदस्य, यानी अगर श्रमिक जैसे आ, उसका कोई खास परिजन है वो भी भर्ती है, उसकी देखरेख के लिए भी हो सकता है श्रमिक को अपना काम छोड़ के अस्पताल में जाना पड़े, तब भी योजना के तहत उसको लाभ मिलेगा। लेकिन कंडीशन ये है कि जो व्यक्ति अस्पताल में भर्ती है वो कम से कम एक दिन यानी कि 24 घंटे कम से कम भर्ती रहा हो, दो चार घंटे अगर कोई भर्ती रहा है तो उसके लिए योजना ये आ, उसका लाभ नहीं ले सकता। अगली जानकारी है, राजस्थान साहित्य प्रोत्साहन पुरस्कार शुरू किए जाएंगे, तो मुख्यमंत्री द्वारा इस प्रस्ताव को भी मंजूरी प्रदान की गई है, जिसमें चार लोग हैं, चार विद्वान हैं राजस्थान के, कौन कौन से? श्री कन्हैयालाल सेठिया, श्री कोमल कोठारी, डॉक्टर सीताराम लालस और श्री विजयदान देथा। इनके नाम पर चार पुरस्कार शुरू किए जाएंगे, जिसका नोडल निकाय कौन होगा? राजस्थान साहित्य अकादमी उदयपुर द्वारा इनको एक तरह से मैनेज किया जाएगा। नोडल निकाय इनका ये होगा और प्रशासनिक विभाग इसका कौन होगा? राजस्थान सरकार का कला साहित्य संस्कृति एवं पुरातत्व विभाग। अब इसमें पुरस्कार राशि कितनी होगी? तो 11 लाख रुपए एक तरह से कैश दिए जाएंगे, नकद दिए जाएंगे, उसके साथ साथ प्रशस्ति पत्र और शॉल। या कैश का मतलब, नकद का मतलब यह है कि 11 लाख रुपए उनको दिए जाएंगे, हो सकता है चेक के द्वारा दिए जाएं या बैंक अकाउंट में उनके ट्रांसफर किए जाएं। नकद से मतलब आप ये ना समझें कि नोटों की गड्डी दी जाएगी, 11 लाख रुपए दिए जाएंगे, वो कैसे भी दिए जा सकते हैं। अब कौन कौन से पुरस्कार और कौन कौन सी श्रेणियां होंगी? तो पद्य श्रेणी में पुरस्कार जो दिया जाएगा उसका नाम क्या है? श्री कन्हैयालाल सेठिया पुरस्कार। लोक साहित्य एवं कला श्रेणी में दिया जाएगा श्री कोमल कोठारी पुरस्कार। भाषा या अनुसंधान श्रेणी में दिया जाएगा डॉक्टर सीताराम लालस पुरस्कार और गद्य श्रेणी में दिया जाएगा श्री विजयदान देथा पुरस्कार। तो चारों व्यक्ति और उनकी संबंधित चारों श्रेणियां कौन सी हैं, कई बार मैच the column में भी पूछा जा सकता है, या वैसे भी आपको याद रखना चाहिए कि किस व्यक्ति के नाम पर कौन सी श्रेणी का पुरस्कार दिया जाएगा। एक खास बात यह है कि ये सारे पुरस्कार मरणोपरांत भी दिए जा सकेंगे। जिस व्यक्ति को दिए जा रहे हैं, जिस साहित्यकार को दिए जा रहे हैं, हो सकता है उनके निधन के बाद भी यह पुरस्कार उनको दिया जाए।
फिर है लोक कला विकास बोर्ड, तो मुख्यमंत्री द्वारा मंजूरी प्रदान की गई है इसके भी प्रस्ताव को कि एक लोक कला विकास बोर्ड बनाया जाएगा, इसके लिए स्वीकृति प्रदान कर दी गई है, जिसका उद्देश्य क्या होगा, लोक कलाओं से जुड़ी हुई जो विभिन्न जातियां हैं और साथ ही कुछ वर्ग हैं उनका उत्थान किया जा सके, यानी कि उनके आजीविका का साधन भी एक तरह से डेवलप किया जा सके, साथ ही साथ जो लोक कलाएं हैं, विलुप्त होती लोक कलाएं हैं, उनको भी संरक्षण प्रदान किया जा सके। अब इस विकास बोर्ड के सदस्य कितने होंगे? अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के अलावा सात गैर सरकारी सदस्य होंगे और इनसे भी अलग होंगे एक बोर्ड सचिव और कार्यकारी स्टाफ, यानी सात गैर सरकारी, एक अध्यक्ष, एक उपाध्यक्ष, इस तरह से नौ तो ये हो गए और इनके अलावा कुछ और होंगे जैसे कि सचिव और कार्यकारी स्टाफ। फिर इसके कार्य क्या क्या होंगे, तो लोक कला से और लोक कलाकारों से ही जुड़े हुए सारे कार्य हैं, जैसे कि उनको वैश्विक पहचान दिलाना, उनको रोजगार से जोड़ना, साथ ही साथ उनको वित्तीय सहायता देना, कलाकारों को मंच उपलब्ध कराना, उनकी कलाओं का प्रचार प्रसार करना, इस तरह के बहुत सारे काम हैं जिससे कि लोक कला और कलाकारों को एक तरह से उनका उत्थान किया जा सके। साथ ही जो लोक कलाओं से संबंधित चीज़ें हैं, साहित्य है, उनका प्रकाशन, मेलों का आयोजन, प्रदर्शनी का आयोजन, समारोह आदि का आयोजन, कुल मिलाकर उद्देश्य क्या है, लोक कला एवं कलाकारों का उत्थान करना। अगली जानकारी, राज्य में मनरेगा मेट की मजदूरी में वृद्धि की गई, ये सीधी सीधी फैक्चुअल सी एक इन्फॉर्मेशन है। अब दो सौ पचपन रुपये प्रतिदिन कर दी गई है, जो वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए होगी। पहले ये कितनी थी? पहले दो सौ चालीस, यानी कि अभी जो चल रही है दो सौ चालीस, और इससे भी पहले कितनी थी तो दो सौ पैंतीस रुपये प्रतिदिन। अब खास बात यह कि अब मैट आपने बहुत बार सुना होगा, मैट होता क्या है, तो अर्ध कुशल श्रमिक को मैट कहा जाता है। तो मनरेगा योजना में अर्धकुशल जो श्रमिक है, मैट है, उसको सामग्री व्यय की श्रेणी में माना जाता है। और सामग्री व्यय में इसका खर्चा कैसे उठाते हैं, तो 25 प्रतिशत हिस्सा होगा वो राज्य सरकार द्वारा और 75 प्रतिशत जो हिस्सा होगा वो केंद्र सरकार द्वारा उठाया जाएगा। तो इस 25 में ही सरकार द्वारा अपनी तरफ से कुछ और पैसे रकम बढ़ा दी गई, यानी कि जो 240 प्रतिदिन दे रही थी सरकार, अब सरकार दे रही है, राजस्थान की बात हो रही है 255। तो राजस्थान में अब मनरेगा मेट यानी कि अर्धकुशल श्रमिक को प्रतिदिन मजदूरी कितनी कर दी जाएगी, दो सौ पचपन रुपये। लास्ट में हमारा अभ्यास प्रश्न क्या है, प्रदेश के साहित्यकारों को प्रोत्साहन देने हेतु शुरू किए जाने वाले राजस्थान साहित्य प्रोत्साहन पुरस्कारों के अंतर्गत श्री विजयदान देथा साहित्य पुरस्कार किस श्रेणी के अंतर्गत दिया जाएगा? श्री विजयदान देथा, ये इन्वर्टेड कोमा यहाँ आएगा, श्री विजयदान देथा साहित्य पुरस्कार, ये पूरा एक पुरस्कार का नाम है, किस श्रेणी के अंतर्गत दिया जाएगा? ऑप्शन है आपके गद्य, पद्य, लोक साहित्य या फिर भाषा। तो क्या होगा इसका उत्तर बताएं आप कमेंट्स में। आप मिलते हैं कल अगली न्यूज के साथ अगली क्लास में। धन्यवाद।